नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे सनातन धर्म चैनल में आज हम जानेंगे कि क्या माता सीता वास्तों में रामड की पुत्री थी क्योंकि कई जगा ऐसा कहते हुए सुना गया है कि रामड की पुत्री ही सीता माता थी तो इसके पीछे की कहानी क्या है और इसका वड प्रिफि को जानकी नोमी और सीता नोमी के नाम से भी जाना जाता है। इस वर्ष यानि सन 2022 में 10 मई को पड़ा था। मा सीता को मालाक्षमी का भूमी आउतार कहा जाता है। भूमी से उत्पन होने के कारण उन्हें भू, मातमजा और राजा जनक की पुत्री होने के कारण उन रख गया। तब जनक ने उस अस्थान की खुदाई का अदेश दिया। कहा जाता है कि उस अस्थान से एक कलस निकला जिसमें एक सुन्दर सी कन्या थी। चुकि राजा जनक नी संतान थे। इसलिए उन्होंने कन्या को इसवर की क्रिपा मान कर पुत्री बना लिया। हलका सीता राजा जनक की अपनी पुत्री नहीं थी। जहां जमीन के अंदर से कलस से प्राप्थ होने के कारण सीता स्वयम को पृत्वी की पुत्री मानती थी। वहीं वास्तों में सीता के पिता कौन थे। और कलस में सीता कैसे आई। इसका उले अलग-अलग भासाओं में तूसरी कथाओं से मिलता है अधभुत रमायड की इस घटना से पहले जो कथा जुड़ती है वह है वेदवती की दरसल ब्रह्म वैवर्त पुराण में यह कथा आती है कि जहां से रामण के अंत की कथा भी जुड़ती है कहते हैं रामण के अंत के पिछे सबसे बड़ी वजह बनी भगवान विष्णु की उपासक वेदवती मासीता इन्ही वेदवती का पुनर जन्म है वेदवती के बारे में कहा जाता है कि वह बेहद सुंदर, सुसील और धार्मी कन्या थी वह भगवान विष्णु की उपासक होने के साथ उनसे ही विवाह करना चाहती थी ब्रह् कञ्या वेद्वति को देखा तो मोहित हो गया व कञ्या के पास गया और अभी तक उशकी अविवाहित रहने का कारण पूचा तब वेद्वती ने बताया कि उसके पिता उसका विवा स्री विश्नु से करना चाहते थे लेकिन एक राक्षस के मुझ उस पर मुहित हो जाने के कारण उसने मेरे पिता का बद कर दिया। पती के बियोग में माता का भी ध्यांत हो गया। पिता की मृत्यू का बदला लेने के लिए ही उन्होंने तपस्या का मार्ग अपनाया। रामड ने सुरू में वेदवती को बहलाने की कोशिस की लेकिन उसके नहीं मानने पर उसने वेदवती के केस पकड़ लिये तब कहा आजाता है कि वेदवती ने रामड के द्वारा पकड़े गए बालों को काट दिया और दोड़ते हुए अग्रिक कुंड में कूद कर अपनी अधुद रमाड में ही हुई लेक है कि रावरा कहता है कि जं मैं भूलवस अपनी फुत्री से प्रणः की इच्छा करूं तब वही मेरी मिर्तों का कारण बने अधुत्रमाड के परसंग के अनुसार ही दंडकारन में गृत सम्मद नाम का एक ब्रामण रहता था जो मालच्मी को पुत्री रूप में प्राप्त करने की कामना करता था इसी कामना से वह प्रत दिन एक कलस में कुष के अगर भाग से मंत्रोचारण के साथ दूद की बूंदे समर्पित करता था कहते हैं उस समय देव असुरों के बीच संग्राम चलता रहता था कभी असुर देवों पर तो कभी देव असुरों पर आकर्मण किया करते थे उसी बीच किसी दिर रामड उस ब्रामड की कुटिया पर पहुँच गया उस समय मिर्समद वहां उपस्थित नहीं थे इसका फायदा उठा कर रामड ने आस्रम के अन्य ब्रामडों रिष्णों को मार कर उनके रक्त को उसी कलस में भर दिया कहते हैं कि रामड उस रक्त कलस को अपने साथ लेकर लंका चला गया जहां उसने अपनी पत्नी मंदोदरी को उस कलस को संभाल कर रखने को कहा वहीं मंदोदरी को उस कलस में क्या है इसके बारे में बताते हुए उसने कहा इसमें बहुत जहरीला भीस है जब रामड कुछ दिनों के बाद बिहार के उद्धिस से किसी परवत पर चला गया तो मंदूदरी को पसंद नहीं आया कहते हैं अपनी उपेक्षा से खिन मंदूदरी ने मृत्यु को वरण करने के उद्धिस से कलस में रखा पदार्थ पी लिया वहीं देवी लेक्षमी को पुतरी के रुप में प्राप्त करने के लिए मंत्रोचारी दूद का ऐसा प्रभाव पड़ा के मंदूदरी गर्वोती हो गई उसके बाद मंदोदरी ने सोचा कि जब मेरे पती मेरे साथ नहीं है ऐसे में जब उन्हें इस बात का पता चलेगा तो वह क्या सोचेंगे यही सब सोचते हुए मंदोदरी तिर्थ यातरा के बाहने कुरूचेती चली गई कहा जाता है कि वहीं पर उसने गर्ब को निकाल कर भूण को एक घड़े में रखकर भूमी में दफन कर दिया और सरस्वती नदी में असनान कर वह वापस लंका लोट गई कहते हैं कालांतर में इसी भूण से सीता का जनम हुआ मानेता है कि वहीं घड़ा हल चलाते समय मिथला के राजा जनक को मिला था जिसमें से सीता जी प्रकट हुए थी थाई रामायड और लोक कथाव में भी मा सीता के जनम और जीवन को लेकर अलग अलग धंग से वणन मिलता है जहां तक बात अदवुत रामायड की है तो बता दें एक बाद इसी भारत वाज ने रिषी बालमिकी से रामायड के कुछ गुप्त और रहस्य मय पहलूँ को बताने के लिए कहा था और कहा जाता है कि इसे के परडाम सुरुप बालमिकी द्वारा अधुत रमायर लिखी गई थी यह संस्क्रिट भासा में है जो 27 सर्गों में रचित एक बिसेस कविता है जबकि बालमिकी रमायर को इस क्रंथ का प्रडा सुरुत भी बताया जाता है तो दोस्तों कैसी रही जानकारी आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए जैसरे राम